नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हम Webex Meet के माध्यम से Meeting कैसे ज्वाइन करेंगे। मैं मोबाइल में भी और लैपटॉप या डेस्कटॉप में Webex Meet कैसे प्रयोग करते हैं, मैं बारी-बारी से दोनों के बारे में आपको बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग वेबेक्स ऐप अपने मोबाइल के ऐप स्टोर से डाउनलोड करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाकर के सबसे ऊपर सर्च बॉक्स में हम लोग लिखेंगे Webex Meet. Webex Meet जैसे ही लिखेंगे सबसे पहला जो सर्च ऑप्शन आएगा वो आएगा Cisco Webex meetings. इस पे आपको टच करना है। ये देखिए आपके मोबाइल में Cisco Webex Meeting शो करने लगेगा। उसके नीचे लिखा होगा Cisco systems. Cisco systems America की एक कंपनी है जिसका भारत में, कर्नाटक में इसका इंडिया ऑफिस है और यह Meeting ऐप बहुत ही आसान और सुरक्षित है। तो चूँकि हमारे मोबाइल में इस Meeting ऐप को हमने पहले ही इंस्टॉल कर लिया है, इसलिए यहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन नहीं दिख रहा है, सिर्फ सीधे ओपन का ऑप्शन दिख रहा है। आपके मोबाइल में इंस्टॉल का ऑप्शन होगा, आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद हम इसको ओपन करते हैं। जैसे इसको ओपन करेंगे इसका पहला इंटरफेस कुछ इस तरह का होता है। Webex meetings, तीन ऑप्शन इसमें मूलतः हैं, ज्वाइन Meeting, साइन इन और साइन अप। अब अगर आप नहीं चाहते कि हम साइन अप करें, साइन इन करें, डायरेक्ट Meeting ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप सीधे ज्वाइन Meeting पे टच करेंगे। ज्वाइन Meeting पे टच करेंगे तो आपके पास एक सबसे ऊपर जो लाइन खींचा हुआ उसमें लिखा हुआ है Meeting नंबर और यूआरएल। तो आपको जो Meeting नंबर या कोई यूआरएल आपके किसी मित्र ने आपके साथ साझा किया है या किसी भी एजेंसी ने आपके साथ साझा किया है कि आप Webex Meet के द्वारा उनसे जुड़े, वो Meeting यूआरएल यहाँ पे आप सिंपली पेस्ट कर देंगे। अब ये यूआरएल आप कहेंगे मेरे पास कहाँ से आया, तो मुझे भी इनवाइट किया गया था और मैं इसको ज्वाइन वाले ऑप्शन पे टच करूंगा। जैसे ही ज्वाइन वाले ऑप्शन पे आप टच करेंगे आपको ज्वाइन करने के लिए ये बिल्कुल रेडी है, रेडी टू ज्वाइन। इसमें नीचे तीन बटन आप देख रहे हैं, एक माइक्रोफोन को ऑन करने का बटन है, दूसरा कैमरा को ऑन करने का बटन है और तीसरा ज्वाइन का बटन। आप जैसे ही ज्वाइन कर पर बटन पर क्लिक करेंगे आप ज्वाइन हो जाएंगे। क्योंकि मैंने जो यूआरएल अभी दिया है उसका शेड्यूल टाइम अभी नहीं हुआ है, इसलिए ये Meeting अभी ज्वाइन नहीं कर सकते हैं। बाकी मैं आपको बता देता हूं कि कैमरा ऑन करने के बाद आपका वीडियो चालू हो जाएगा।
इसको आप ऑफ कर सकते हैं, या फिर अगर आपको कुछ बोलना है उस Meeting के दौरान तो आप इसे माइक्रोफोन को म्यूट से अनम्यूट कर सकते हैं। ज्वाइन वाले ऑप्शन पे टच करके मैं देखता हूं कि ये क्या कहता है। ज्वाइन वाले ऑप्शन पे जैसे ही टच करेंगे लिखेगा the meeting has not started. अगर वो Meeting का भी समय नहीं हुआ है और फिर भी आप ज़बरदस्ती ज्वाइन करना चाहेंगे इस मीट के माध्यम से तो आपको कहेगा, एक मैसेज आएगा कि the meeting has not started. Clear है? अब मैं आपको बताता हूं कि साइन अप कैसे करेंगे। ये तो हो गया कि आप साइन अप किए बिना भी Webex Meet के माध्यम से Meeting कर सकते हैं। साइन अप वाले ऑप्शन पे जब आप जाएंगे तो ये आपको एक वेबसाइट पे रिडायरेक्ट करेगा, मतलब ऐप से बाहर निकल के आपको cart dot Webex dot com पर ले जाएगा। जब ये वेबसाइट खुल जाता है तो यह कुछ इस तरह से दिखता है। पहला जो एंट्री करना है आपको इसमें वो है आपका ईमेल आईडी। तो ईमेल आईडी आप बहुत ही सावधानी से एंट्री करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ, मैं अपना ईमेल आईडी यहाँ डाल दिया। अब इससे मैं साइन अप कर रहा हूँ। साइन अप करने के बाद एक नया विंडो खुलेगा। नया विंडो खुलने के बाद आपसे पूछ रहा है कि आपका पहला नाम क्या है, मतलब आपके नाम को दो हिस्सों में बांट करके आपको लिखना है। जैसे मैं अपना नाम लिख रहा हूँ रवि रोशन और लास्ट में कुमार। नाउ कंटिन्यू पर हम टच करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद फिर से हमें ये एक नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा और यहाँ से लिख रहा है check your inbox to get started. अब ये हमें कह रहा है कि आप अपना ईमेल चेक कीजिए जीमेल में और वहाँ से आपको स्टार्ट होना है। और ये सारे प्रोसेस को करने के लिए आपको 24 घंटे का वक्त दिया जाता है। अगर आप बहुत बिजी हैं और आप चाहते हैं कि मैं ईमेल आईडी से अपने इस अकाउंट को एक्टिवेट करने में थोड़ा वक्त लूँ तो आप ले सकते हैं, बट आफ्टर 24 आवर ये जो लिंक जो आपको ईमेल पे भेजा गया है वो काम करना बंद हो जाएगा। तो चलिए मैं अपने जीमेल पे चला जाता हूँ और वहाँ देखता हूँ। ये देखिए जीमेल में मुझे welcome to Cisco Webex meeting नाम से एक मैसेज आया है और यहाँ पर मुझे पासवर्ड क्रिएट करने के लिए कहा जा रहा है। तो मैं क्रिएट पासवर्ड पे टच करूंगा।
क्रिएट पासवर्ड पे टच करने के बाद यहाँ पर तीन बॉक्सेज हैं, एक सॉरी दो बॉक्सेज हैं, एक जहाँ आपको न्यू पासवर्ड लिखना है और सेकेंड जहाँ पे आपको पासवर्ड कंफर्म करना है। देखिए यहीं पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि लोग पासवर्ड क्रिएट करते समय यहाँ इसके बगल में दिए हुए इंस्ट्रक्शंस को नहीं पढ़ते हैं। इंस्ट्रक्शंस बहुत ध्यान से पढ़िए। आपके पासवर्ड में कम से कम आठ कैरेक्टर्स होने चाहिए, उसमें से कम से कम दो अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर्स होने चाहिए और उस अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर्स में एक अपर केस और लोअर केस का मिक्स मिक्सचर होना चाहिए, यानी ये mix of mix of upper case and lower case. और चौथा जो मस्ट कंटेंट आपके उस पासवर्ड में एक नंबर भी होना चाहिए। क्लियर है? आपके पासवर्ड में क्या नहीं होना चाहिए? आपका नाम का कोई भी हिस्सा आपके पासवर्ड में नहीं होना चाहिए। कुछ लोग अपने पासवर्ड में अपना नाम भी डाल देते हैं, अपने कंपनी का नाम, यूज़र नेम, इसको नहीं डालिए। यानी अगर मैं अपने पासवर्ड में रवि रोशन कुमार में से किसी भी हिस्से को अगर डालता हूं तो पासवर्ड एक्सेप्टेबल नहीं होगा। योर लास्ट थ्री पासवर्ड, यानी अगर आपने इस वेबेक्स डॉट कॉम पे अगर कोई पासवर्ड बनाया था पहले तो वो पासवर्ड रिपीट नहीं कर सकते हैं। ऐसे पासवर्ड जो आसानी से गेस किए जा सकते हैं वैसे पासवर्ड्स आपको नहीं डालने हैं। Any character repeated three or more times, तीन या चार, तीन या उससे अधिक बार किसी एक कैरेक्टर को आप रिपीट नहीं कर सकते। तो पासवर्ड बनाने के लिए ये जो कुछ शर्तें हैं इसको आप ज़रूर फॉलो कीजिए और फिर आप पासवर्ड बनाइए। तो मैं एक इसी आधार पे एक पासवर्ड बना लेता हूँ। जब आप पासवर्ड सेव कर लेंगे, पासवर्ड आप क्रिएट कर लेंगे तो वो विंडो आपका बंद हो जाएगा। आप उसके बाद आ जाएंगे सीधे Webex Meet के ऐप पे और इस ऐप को खोलने के बाद अब चूंकि आपके पास यूज़र आईडी है, जो आपका ईमेल आईडी है वही आपका यूज़र आईडी है, और आपने जो भी ऐप में जाकर के वहाँ से पासवर्ड क्रिएट किया है वो पासवर्ड आपको याद रखना है। अब हम यहाँ से करेंगे साइन इन। साइन इन में जाकर के हमारा जो ईमेल आईडी था वो हम लोग यहाँ डालेंगे और नेक्स्ट पे टच करेंगे। नेक्स्ट पे टच करने के बाद यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ है ना meetings A P A C forty two dot Webex dot com, इस पर आपको टच करना है। यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा। आप यहाँ पर सिंपल पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो यहाँ डाल दीजिए और नेक्स्ट पे टच कीजिए। जैसे ही आप नेक्स्ट पे टच करेंगे ये साइन इन होना शुरू हो जाएगा और साइन इन होने के बाद यहाँ पे आपको आपका स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर आप चाहते हैं कि ऐप में आपका जो पासवर्ड है वो सेव रहे तो सेव कर लीजिए। और do you want to use your fingerprint each time you sign in, अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर है तो अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो भी आप यस करके आप फिंगरप्रिंट यहाँ पे इनेबल, तो मैंने फिंगरप्रिंट इनेबल सक्सेसफुली कर लिया है। अब जबकि आपने यहाँ पे साइन इन कर लिया है, अब आप अपना भी Meeting स्टार्ट कर सकते हैं और आप दूसरे के द्वारा इनवाइट किए गए Meeting यूआरएल से ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना फ़ोटो लगा सकते हैं, चूजिंग एग्जिस्टिंग फ़ोटो, और साइन आउट करने का भी ऑप्शन है। तो इस तरह से Webex Meet के द्वारा मोबाइल के माध्यम से हम कैसे ज्वाइन करेंगे ये आपने जाना। चलिए एक बार मैं आपको दिखाता हूँ कि यूआरएल के माध्यम से हम कैसे इसमें जुड़ते हैं। तो अभी इंस्पायर दरभंगा के ऐप में मुझे एक यूआरएल प्राप्त हुआ है वर्चुअली विथ Cisco Webex के माध्यम से। तो मैं इस पे जैसे ही टच करूँगा मुझे पूछा जाएगा कि आप ऐप के माध्यम से इंटर होना चाहते हैं या क्रोम के माध्यम से। तो मैं ऐप पर टच करूँगा, ये फिर हमें वहीं पर रिडायरेक्ट कर रहा है और यहाँ पे लिखा रहा है कनेक्टिंग। फिर से वही बात, Meeting हैज़ नॉट स्टार्टेड। जब ये Meeting स्टार्ट होगा आपको यहाँ से सीधे जुड़ने का मौका मिल जाएगा। चलिए अब हम डेस्कटॉप पे कैसे Webex Meet का प्रयोग करते हैं वो सीखते हैं।
तो हम लोग आ गए हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ पे जानेंगे कि वेबेक्स डॉट कॉम कैसे काम करता है। तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे Webex Meet. Webex Meet type करने के बाद आपके सामने जो पहला स्क्रीन खुलेगा उसमें वेबेक्स डॉट कॉम, उसके नीचे बहुत सारे ऑप्शन हैं। आपको राइट साइड में ज्वाइन अ टेस्ट Meeting का ऑप्शन है, उसके नीचे आइए, देखिए Cisco Webex, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है Cisco Webex. Cisco Webex पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो विंडो खुलेगा ठीक वही विंडो खुले खुलेगा जो आपके मोबाइल ऐप में खुलता है। तो यहाँ पे चलिए हम अपना ईमेल आईडी देते हैं। ईमेल आईडी देने के बाद नेक्स्ट पे टच करिए। नेक्स्ट पे टच करने के बाद आपके द्वारा यहाँ पर पासवर्ड भरा जाएगा। चूँकि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पासवर्ड डाल दिया है तो यहाँ पे ये शो कर रहा है। इसके बाद आपको टच करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका होम पेज खुल जाएगा। आपके वेबेक्स डॉट कॉम का मेन पेज खुल गया है, जहाँ से आपको कह रहा है कि या तो आप स्टार्ट Meeting कर सकते हैं या फिर किसी एग्जिस्टिंग शेड्यूल्ड Meeting में आपको भाग लेना है तो इंटर Meeting इंफॉर्मेशन यहाँ पे डाल, तो यहाँ पे enter meeting information to join a meeting, तो जो भी Meeting इंफॉर्मेशन आपको प्राप्त होगा उस Meeting इंफॉर्मेशन को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इंटर बटन दबाएंगे, देन आप उस Meeting में जुड़ पाएंगे। तो मुझे आशा है कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी ने Cisco Webex Meet के बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल की होगी और अब आप इस Meeting को ज्वाइन करने में सक्षम हो पाएंगे। तो इन्हीं सब बातों के साथ आज के इस वीडियो से मुझे विदा दीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.